तो हेलो रबन कैसे हैं आप लोग तो आज की वीडियो आपको पीडियो के तरफ से होने वाला है, जो पीडियो का C18 A1 इसका model number आपको मिल जाएगा है, जो की इसका power आपको 12W में ही मिलने वाला है, जो 24W इसका programming power इसमें दिया गया है, तो आज इस speaker का detail बताने वाला हूं और प्राइब भी बताऊंगा और पूरा इसके इस पेसिफिकेशन बताएंगे तो वीडियो को लाइक तक आप जरूर देखेगा तो गाइस वीडियो श्टाट करने से पहले एक छोटी से रिक्वेस्ट है अगर डीजे गाल चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को से खेल आइकन का घंटा जरूर दबाईए अगर वीडियो आपको अच्छा लागा तो वीडियो को लाइक करना न भूले तो गैस आप देख सकते हैं तो गैस आप देख सकने इसका फ्रंट पर आपको बहुत अच्छा सा उन्यूक्स डिजाइन में आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो full changes body में आपको एक नम्मर का speaker आपको मिलने वाला है जो प्याडियो का model नमर C81200 इसका model आपको मिल जाएगा जो अच्छी company के साथ ही आपको अच्छी quality भी मिलने वाला है इस speaker में आप देख सकते हैं इसका dust कर आपको मिलने वाला है तो आप देख सकते हैं जिसका पेपर कॉन जो काफी अच्छी quality आपको मिलने वाला है तो सिंगल spider निसमें दिया जो अच्छी quality वाल्टि का आपको मिल जागा तो चले गए समागे बात करेंगे इसका back panel पर देखेंगे तो पहले ता आपको एक fried बल्डियसन के लिए आपको जगह मिल जाएगा जिसमें अगर क्वाइल अगर हीट होता है तो एर बल्डियसन से गरम का जो गरम एयर होता हो भार निकल जाता है इसलिए आपको क्वाइल सुरचित रहता है उसके नीचे आएंगे देखेंगे इसमें आपको टर्मिल देखने क जो अच्छी क्वालटीक आपको मिलने वाला है जो अच्छी क्वालटीक साथ साथ आपको 18 इंच में इसपीकर आपको मिल जागा जो ब्येस बात करेंगे इसका नम्मेणल इंविदेंस का बात करें तो यह भी आपको ये टोंस में ही मिलने वाला है, जो आपको ये टोंस में मिल जाएगा, तो अचले गई समागे बात करेंगे इसका nominal power handle का, जिसका wattage का बात करें, तो ये 12W ES power में, यानि कि RMS power में नहीं है, ये speaker आपको ES power में है, जो कि 12W से कम माना जाएगा, अगर ये ही RMS power होता, तो फुल 1200W माना जाता है, तो माना चली इस speaker आपको 1000W का असपास में मिलेगा, जो अगर wattage का बात करेंगे, तो 1200W आपको ES power में ये speaker आपको मिलने वाला है, चली दोस्तों, हमागे बात करेंगे इसका power handle का, इसका power handle का बात करें, तो ये speaker का power handle आपको 24W में मिलने वाला है, आपको 24W में बात करेंगे, इसका psychology, इसका frequency range, frequency का बात करें, तो 35 हर्स लेकर 1KHz तक, यानि आपको 35 वर्षा लेकर 1000 हर्ज तक आपको यह इसका frequency range आपको मिलने वाला है जो इसका frequency range आपको मिल जागा जो अच्छी quality साथ आपको अच्छा company के आपको इसमें फ्रिक्वेंसी range आपको मिल जागा तो चले कैसे हम आगे बात करेंगे इसका voice coil diameter का इसका voice coil के बात करें तो इस speaker का coil आपको 114.4 में मियानी की 4.5 inch में आपको इसका voice coil आपको मिलने वाला है जो 18 inch की speaker है 200 watt ES power में आपको 4.5 inch speaker में आपको मिलने वाला है जो अच्छी quality का speaker में आपको coil आपके लिए दिया गया है चले हम आगे बात करेंगे इसका voice coil material का तो इसका voice coil material का बात करें तो यह आपको 100% copper में मिलने वाला है तो चले करेंगे इसका weight का इसका net weight के बात करें तो आपको 18.1 kg यानि कि आपको 18 kg का सब्सक्राइब आपको ज्यादा weight मिलेगा यह आपको 18 kg का आश्पास में फिकर आपको मिलने वाला है तो चले काई से हम बात करेंगे तो finally price का price का बात करें तो यह speaker आपको उरजनल लेंगे लेंगे मार्केट में तो आपको 19-20.000 का असपास में इस speaker आपको मिल लेगा जो अच्छी कंपनी का है अच्छी क्वाल्टी का आपको 19-20 तर ओर्जिनल लेंगे तो आपको मिलने वाला लोकल लेंगे क्योंकि प्याडियों में लोकल बहुत ज़्यादा मिलता है प्याडियों हो गया आरसी अफ हो गया लोकल आपको बहुत मिलेगा, हजारों तातात में आपको लोकल मिलने वाला है, मगर आप अच्छी कंपनी का अगर अच्छा बेस अच्छा थ्रोच आते हैं तो आप उर्जेन लीजिए, पता करिए किसी मार्केट में इसमें कस्टोमर केर के नम्मर भी दिया जाता है, बेर सा